नमस्कार हमारे यूट्यूब चैनल पर सेंडरा एडवांस एजूकेशन पर आपका स्वागत है अता है मैं सुधिर कुमार आपके साथ हूँ आज हम कक्छा चार हिंदे सेकंड लेसन टू वण विचार के विशे में धिन करंगे आए देख कल हमने भासा और व्याकण और आज हम पहला वण विचार पड़ते हैं बोलते समय हम मुख से अनिक धवनिया निकालते हैं ये धवनिया ही वण है इने ही अक्छर भी कहते हैं वण की मुख्या पहचान यह है कि इसके ओट टुकड़े नहीं के जा सकते अथार सबसे छोटी वे छोटी छोटी धवनी है और अधिक टुकड़े नहीं के जा सकते वर्ण कहलाती है आब वर्ण के भेद वर्ण मुख्यते दो प्रकार के ओते सुवेर और वियंजन अब सुवेर देखेंगे नंबर वन जिन वर्णों के उचान में किस ये वर्ण की सहता क्याव सकता नहीं पड़ती उन्हें सुवर क कहते हैं बार समस्वर संग का ग्यार है ए आ ई ओ री ए आई ओ आओ कहते हैं कि सुवर वे होते हैं जो बिना किसी की साहता अन्या वर्ण की साहता से बोले जाते हैं यह मूल तर भी सब्द होते हैं वियंजन वियंजन देखिए जिन वर्णों के उच्वर में सुवर वर्णों की साहता लेनी पड़ती है उन्हें वियंजन कहते हैं हिंदी भासा में 33 वियंजन होते हैं कहने का तात्वरी है कि वेवर्ण जो स्वेरों की साहता से बोले जाते हैं वेंजन कहलाते हैं उच्छाणा इस्थल के आधार पर कंठ है कैखेगेगे अणे ये कंठ कंठ से बोले जाते हैं गले से तालव चै जे जे अडर थार ताल से बोले जाते हैं तालव से मुर्धन दे टे ए डे अडर ये मुर्धन ये है दनते ते थे दे धने यह दंत है होश्ट रही है होश्ट मतलब है यह होट और से बोल जाते हैं होट खुले रहते हैं पै फै बै भै मैं ये रेलेस वै से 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 है इनके देखिए इनके अतरी हिंदी में कुछ अन्यवर्ण भी है हिंदी के अतरी मतलब सुवर और वियंजन के अतरी हिंदी में अन्यवर्ण भी है आओ इने जाने आयोगवा अनुस्वार कहलाता है इसका चिन अंकी बिंदी भी कहते हैं इसको इसका प्रियोग वियंजन के ऊपर क्या जाता है जैसे पंख संख रंग तरंग पलंग पतंग आदी यह चंद्र बिंदु होता है यह अनुनासि कहलाता है इसे भी वियंजन के ऊपर ही लगाते हैं जैसे पाउ साब बासुरी हसमुक आदी इसे विसर कहते हैं इसका उच्चाण एह की तरह क्या जाता है जैसे प्रातै क्रम्सै नी सहय नी संकोच आदी श्यूक्त वियंजन श्यूक्त का मतलब जुड़ा हुआ दो वियंजनों के मिल से बने वियंजनों को श्यूक्त वियंजन कहा जाता है जैसे छे छे बना के प्लस से बना हुआ है जैसे रक्षा कक्षा भिक्षा त्रे तै में त्रे में तै आधा और रैपूरा त्रे जैसे छत्र मित्र पूत्र कुत्र गैग जै आधा रैपूरा जै याग ग्यान ग्याता ग्यानी श्रे में भी स्याधा रैपूरा है श्रम श्रे मीक श्रम आगत वर्ण हिंदी में कुछ वर्ण अन्य विदेशी भासाओं से भी आये हैं इन्हें आगत वर्ण कहते हैं जैसे आप्राक काली डॉक्टर हॉल चौकलेट कापी आदे अक्सर ये अधिकांसी इंग्लिश के अंग्रेजी के वर्ण होते हैं जैसे जुबान मार्ज फर्ण कागजा दिया दिकतर विदेशी होते हैं वर्ण माला सभी स्वेर और वियंजनों को मिला कर वर्ण माला बनती हैं वर्ण माला में वर्ण एक निश्चित करम से रखे जाते हैं एक निश्चित करम में रखे गए वर्णों के समू को ही वर्ण माला कहते हैं मात्राएं लिखते समय जब स्वेरों को वियंजन के साथ मिला जाता है तो उनका रूप बदल जाता है उनका यही बदला हुआ रूप मात्रा कहलाता है विएंजिन के साथ चिन रूप में जुड़ने वाले स्वेरी मात्रा कहलाते हैं ए के तिरे सभी स्वेरों को अपनी मात्राएं होती हैं ए सभी वणों के साथ पहले सी जुड़ा होता है इसलिए इसकी मात्रा अलग से मात्रा नहीं होती कोई मात्रा नहीं होती देखी मात्रा जैसे कै कै लेकब ये छोटी की मात्रा जैसे गैई गिन गिर बड़ी की मात्रा ये दिर्गे जैसे खै पे लगा देते हैं खै इर खीर बन जाएगा छोटा उ बै उ दे दे में आदा दे के साथ धै बड़ी की मात्रा ये बुद्धी ये बड़ी की मात्रा हो गया धै के नीचे लगा देंगे धै पिलस ले कर देंगे धूल बन जाएगा इसी पिरकार आगे मात्रा देखेंगे और इसका ध्यन रिविजन करें लेसन टू की रिडिंग करें और फिर में लगे अगले भाग के साथ सब्द भाग के साथ झाल